नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है एश्ट्रो गुरू चैनल पर दोस्तों मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 29 से 31 जनवरी के लिए धैनिक राशिफल आई ये शुरू करते हैं और देखते हैं आपका आने वाला दिन कैसा रहेगा दूसरी राशी लेते हैं वरिशव राशी वरिशव राशी 29 जनवरी के दिन आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा इस दिन आपका अपमान भी हो सकता है कारे रुक भी सकता है बने हुए काम बिगड़ भी सकते हैं चीजें आपके फेवर में नहीं रहेंगी इसलिए साउधानी बरतनी आवश्यक है परमावश्यक है 29 तारी को किसी लीगल मामले पर कोई कारें ना करें तो अच्छा रहेगा डाकुमेंट्स पर सिगनेचर करते समय और किसी को कोई प्रामिस करते समय बहुत ज़्यादा साउधानी बरतने की जरूरत है उन लोगों से साउधान रहने की जरूरत है जो अपने होने का दिखावा करते हैं और उन लोगों को अपनी बातें बिल्कुल भी नहीं बतानी है इसका भी ध्यान रखिएगा जितना ज़्यादा आप इस दिन सीक्रेट रखेंगे मानने अगर आपका कोई काम खराब भी हो जाता है किसी कारे में आपको असफलता मिल जाती है तो इस असफलता वाली बात को भी कहां बताना है कहां नहीं बताना है इसका ध्यान ज़रूर रखिएगा 30 जनवरी के दिन आप खुश रहेंगे, परसंद रहेंगे परिवार की ओर से सुखत समाचार मिल सकते हैं या परिवार की ओर से एक अच्छा सहियोग प्राप्त हो सकता है जिसकी वज़ा से आपका दिन बढ़ियां रहेगा इस दिन आप काफी ज़्यादा मिर्दुल सरल वेक्ती रहेंगे इस वज़ा से आपको बातों में लेना यानि कि आपको प्रभावित करना थोड़ा आसान तो रहेगा लेकिन आपको अपनी बाते मनवाना भी आसान रहेगा लोग आपसे अपनी बाते कहकर काम निकाल सकते हैं इसलिए ध्यान दीजेगा कि किसके काम आना है किसके काम नहीं आना है यहां ये भी ध्यान रखिएगा और साथ-साथ अपने विचारों को छिपा करके चलेंगे तो बढ़िया रहेगा तीस तारिक को नए कार्यों को शुरू कर सकते हैं दिन बढ़िया रहेगा इस दिन आप अपनी योजनाओं में सफल कैसे हो इसके बारे में जितना अधिक चिंतन करेंगे आपको नए आइडिया और नए रास्ते उतने ज़्यादा मिलते चले जाएंगे 31 जनवरी का दिन थोड़ा सा दुरू हो थोड़ा सा सरल दोनों हो सकता है कई बार ये डिपेंड करेगा आपकी सोच आपकी मानसिक्ता पर अगर आपको लगता है कि चीजें उस प्रकार से हेंडल नहीं की जा सकती है जिस प्रकार से आप सोचते थे तो आपको दिन दुरू हो लगेगा, मुश्किल लगेगा लेकिन अगर आपको ये लगता है कि चीजें कितनी भी मुश्किल हों आप इसे आसानी से हैंडल कर सकते हैं तो चीजें, मुश्किल चीजें भी आपको आसान दिखेंगी इसलिए अपनी मानसिक्ता में, अपनी सोच में परिवर्तन लाने का प्रयास जरूर करें 31 तारिक एक ऐसा दिन रहेगा, जब आप प्रसंदतों रहेंगे लेकिन इसके बावजूद छुटी नहीं लेंगे और अपने काम में इन्वाल्व रहेंगे ये बहुत बढ़िया बात भी है, और साथ ही साथ अच्छी बात ये है कि आपके जो सहयोगी हैं, परिवार के लोग हैं, मित्र हैं, कलीक्स हैं, ये सभी आपको सपोर्ड भी करेंगे इन तीनों दिनों में प्रेम संबंधों के लिए 29 तारिक बिल्कुल अच्छी ती थी नहीं है, यह ती थी 29 तारिक, वैवाहिक जीवन और व्यापार के लिए भी बढ़िया नहीं है, बाकी 30 और 31 अच्छे रहेंगे तो दोस्तों ये था देनिक राशिफल 29 से 31 जनवरी के लिए, आपको ये कारेकरम कैसा लगा, अपने अनुभो, अपने सुझाओ, कमेंट सेक्षन में जरूर लिखें, इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, धन्यव नमस्का